एक तरफ जो बड़कन्नी जिज्जी हैं वो मेरे सभी रिश्तेदारों के लिए है ये वीडियो। तो वीडियो में आके भाई जिज्जी को हाथ जोड़कर जिज्जी को सबसे बोलना पड़ रहा है रिश्तेदारों से कि कृपया करके आइएगा शादी में बग्गा की और खूब सारी रौनकें लगाइएगा। और उधर जो छुटकन्नी जिज्जी हैं भाई उनका वीडियो आया पाँच मिनट कुछ का, वहाँ पे पूरा परिवार हो गया है बीमार, ठीक है, बच्चा बीमार, माँ बीमार, उनकी छुटकन्नी की मम्मी बीमार, बग्गा बीमार, तो कहीं ना कहीं हुआ है वायरल फीवर। उस वजह से जिज्जी बड़ी दुखी हैं। वो वहाँ पे सबसे कह रही हैं, कल का वीडियो बनाया उन्होंने, है ना, जिसमें वो ऊपर जो डबल बेड दिखा रही थी, बिल्कुल डिट्टो सेम जो अंकुश के घर में, यानी कि जो इनके ससुराल में बेड है, बिल्कुल सेम कॉपी किया जिज्जी। खैर वो बेड दिखाया गया, ऊपर से मम्मी को बार बार उछल उछल के बोल रही थी, मम्मी तुम रिटायरमेंट के बाद या आराम से चाय मंगाना, और मैं देखो यहाँ पे इतना काम करती ही हूँ तो मैं किचन में रहूँगी। मतलब खुद ही अपने आप को किचन में जिज्जी ने अपनी जगह भी देख लिया कि आने वाले टाइम पे यही सब तो होना है, तो किचन से मैं आपके लिए, आप मुझे चाय के लिए बोलना और मैं आऊँगी आपको चाय लेके। So friends welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग मज़े में होंगे। और आज मैंने लाइव स्ट्रीम नहीं किया है, थोड़ा सा ब्रेक लिया है। कैसे हैं आप लोग? और प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा कि कौन कहाँ से देख रहा है वीडियो, और आपके यस बिल्कुल बताइए कैसा मौसम है, क्योंकि यहाँ पे जहाँ पे मैं रहती हूँ यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा ठंड हो गई है और आजकल तो ज़्यादा ही ठंड है और बारिश भी हो रही है। तो आप लोग प्लीज़ बताइएगा कि कैसा मौसम है उधर। इधर मैं अगर छुटकन्नी वाली वीडियो की बात करूँ तो मैंने कल के वीडियो में भी बोला था, क्या बोला था, बच्चे की तबीयत ठीक नहीं है, और आज जिस तरह से वो लग भी रही थी उनकी भी तबीयत ठीक नहीं है, तो हम तो प्रे करते हैं भाई सबकी तबीयत जल्दी से ठीक हो जाए। बहुत ज़्यादा जो काम का कहते हैं ना, आ, बहुत इनके ऊपर काफ़ी टाइम से घर का काम चल रहा है, तो बहुत सारी चीज़ें ये मैनेज कर रही हैं। वो बात और है, कभी खुल के बोल नहीं पाती कि इतना काम, इतना अत्याचार हो रहा है मेरे साथ मेरे मायके में, हाँ कितना काम करूँ मैं, हाय रे दैया। लेकिन अगर यही चीज़ें ससुराल में होती और साथ साथ भाई घर वाले अगर प्री वेडिंग शूट करने चले जाते मुझे अकेले मेरे बच्चे के साथ छोड़ के, तो तो भाई पता नहीं तांडव लाइव होते, है ना। लेकिन यहाँ पे हर चीज़ करनी, चाहे वो घर भी, चैनल भी तो दो दो चला रही हैं जिज्जी, उसमें भी बैक टू बैक वीडियोस डालनी है। अब तो फुल ऑन कॉम्पिटिशन हो रहा है भैया, तीन चार यूट्यूबर्स आ चुके हैं, गौतम, सौरभ, उधर से कंचन, कंचन का भी वीडियो लोग बहुत अप्रिशिएट कर रहे हैं। इनफैक्ट अभी कुछ आवर्स में ही दिवाली सेलिब्रेशन का जो उन्होंने दिखाया अपनी फैमिली के साथ, इन लॉज फैमिली को भी आज दिखाया गया है, जिसमें इनकी जो भाभी है, इनके मतलब जेठानी, जेठ, और पूरा दिवाली का बहुत अच्छे से शूट किया है, जिसमें वो पूजा करते हुए दिखा रही हैं। कुछ शॉपिंग चंडीगढ़ गई थी तो उसमें अंकुश भी गया था उनके साथ, तो सारी शॉपिंग जो वो अपनी शायद एक मेकअप पाउच लेकर आई हैं और कुछ शूज़ वगैरह और चप्पलें वगैरह वो भी दिखा रही हैं, तो काफ़ी लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं। तो इस टाइम जो दोनों जिज्जी आए ना, और देखिए हमेशा से यूट्यूब पे लोग नए फेसेस हमेशा देखना चाहते हैं, क्योंकि हो क्या रहा है कि अब ये लोग इतने टाइम से हैं और इनकी असलियत भी सब लोग देख चुके हैं कि इनकी वीडियोस में कुछ सिखाने का नहीं होता। जहाँ तक बात रही फेस्टिवल्स रिचुअल्स की, इनको नॉलेज नहीं है, ठीक है।
सिर्फ़ और सिर्फ़ कंटेंट के लिए फेस्टिवल्स पे भगवान को, मंदिर को ये लोग एक तरह से प्लेस करते हैं, वो भी आप लोगों ने देखा ही है। मन भगवान तक को ये लोग कंटेंट बनाते हैं। लेकिन वैसे अगर आप रोज़ डेली लाइफ में देखें तो कभी इनकी पूजा पाठ या कुछ करते हुए नहीं दिखते हैं। और जब लोग इनको बोलते हैं तब इनको याद आती है कि हाँ हम लोगों से गलती होगी। जैसे लक्ष्मी जी की लोग बोल रहे थे कि यस, लक्ष्मी जी को हमेशा लेफ़्ट साइड पे रखते हैं और गणेश जी को राइट साइड पे रखते हैं। लेकिन यस, अभी वाली वीडियो में, छुटकन्नी की वीडियो में बढ़कर सब लोग ये कह रहे हैं कि जो बड़कन्नी है वो सिर्फ़ एंड में आएगी, वो भी बिल्कुल मेहमानों की तरह। जब उसका भी घर है, हैं, उसको आना चाहिए और इस टाइम पे सब बीमार है। तुम होती थी तो भैया तुम्हारे टाइम पे जब तुम्हारी नई नई शादी हुई थी, तुम्हारी मम्मी कहती थी, है ना, जब जब भी वहाँ पे इस, इनको बुलाना होता था छुटकन्नी को तो वीडियो में ऐसे दिखा दिया जाता था कि हाय बीमार हो गई मम्मी, खाना बनाने के लिए नहीं है। बग्गे ने खूब वीडियोस डाली अगर आप लोग को याद होगा। तो जीजी रोज़ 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 नहीं तो फिर वीकेंड पे पहुँच ही जाती थी, है। लेकिन यहाँ पे बड़कन्नी जीजी पटना से हिमाचल नहीं आ रही हैं और स्पेशली इस टाइम जब उनके फैमिली में भैया सब बीमार हैं, सोचिए छोटा बच्चा, अब जिज्जी ने ही बोला है आज के आ, कि कल आ, शाम को बग्गा मामा भी नहीं था। सोचो अगर बड़कन्नी जिज्जी होती तो गाड़ी में फटाफट लेके चली जाती। Bagga is busy in card distribution. हाँ, कार्ड डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे बड़कन्नी भी कह रही है कि मैंने अपने यहाँ के और मेरे हस्बैंड के यहाँ पे हम लोगों ने सबने कार्ड डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, लेकिन कार्ड अगर आता तो ये लोग सोशल मीडिया पे ना दिखाते, या फिर हो सकता है आ भी गया हो, ये लोग दिखाना ना चाह रहे हो। ठीक है, ये बात हो गई। बाकी हाँ, छुटकन्नी जी से मैं ये भी बोलना चाहती हूँ कि यस, थोड़ा वेदर चेंज हो रहा है इसलिए भी होता है। बाकी अपना ध्यान रखो, बच्चे का ध्यान रखो और जल्दी से जल्दी हम प्रे करेंगे। तुमने लिखा है ना टाइटल में प्रे करेंगे, भाई हम दुश्मन थोड़ी है तुम्हारे, हम तो हमेशा से तुम्हारे वेल विशर ही हैं। लेकिन तुम ही हो जो हम लोगों को आके कभी फेक आईडी से कुछ गंदा बोल के जाती हो, कभी हमें स्ट्राइक देती हो, हैं। तो ठीक हो जाएगी और बच्चे आ, भी ठीक हो जाएगा। बाकी यस, ये कह रही थी कि अभी छोटे छोटे ही व्लॉग्स आएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं अब आप देखिए, मतलब अगर इस जो सिचुएशन को दिखाया गया है, क्या अब वो जो हस्बैंड है, पेपर वाला हस्बैंड, क्या उसके लिए है कि देखो तुम्हारा बच्चे की तबीयत खराब है और तुम मिलने नहीं आ रहे हो। अब वो सोचिए मिलने भी कैसा है, उस पर तो भैया केस पे केस हो जाते हैं अगर वो घर के सामने से भी गुजरता है। जिज्जी ने ऊपर से सीसीटीवी कैमरे भी इंस्टॉल करा दिए, कल की वीडियो में दिखाया था। हुँ? तो अब तो उसके लिए तो और ही मुश्किल है, वो आए तो मुश्किल, ना आए तो मुश्किल, हर तरह से उसकी आफत है। इधर बड़कन्नी जिज्जी ने जो रिश्तेदारों से अपील करी है, मुझे लगता है कि बारात में ले जाने के लिए, क्योंकि देखिए अब नानके फैमिली में से कोई आएगा नहीं है ना, ना वो सौरभ, सौरभ की मम्मी जो इनकी मौसी जी हैं, इधर जो गौतम है, गौतम के मम्मी पापा भी नहीं, अब इनके नान के साइड से तो काफ़ी कम लोग आएंगे, तो इनको लग रहा होगा कि हमारी भैया इज्जत, हमारी बारात में लोग आ जाए, तो गांव वालों से अपील की जा रही है, लोगों से बोला जा रहा है कि आप लोग आइए, रौनकें बढ़ाइए, है ना। और बाकी जिज्जी कितना झूठ बोल रही हो, तुम्हारे कमेंट सेक्शन में खूब कमेंट्स आए हैं जो हम लोगों ने पढ़े हैं। जिज्जी ने लास्ट में बोला है कि हमारा रिवाज है, जो फ्रेंड्स वगैरह फ़ोन करके पूछते हैं, है ना, कोई काम की ज़रूरत तो नहीं है। बाकी गाँव वाले बहुत खुश हैं कि जल्दी से जल्दी स्टार्ट हो शादी, है ना, सब लोग बहुत इंतज़ार कर रहे हैं। तो जिज्जी let me clear this, एक रानी करके कोई आईडी इनके चैनल पे आई है जिन्होंने ये बोला है कि झूठ क्यों बोलती हो, कोई मुंह तक नहीं लगाता तुम्हें गांव में। मतलब मुझे जहाँ तक लग रहा है ये जो आईडी है ये गांव में से ही कहीं कहीं कोई है लेडी जो इतनी कॉन्फिडेंटली बोल रही है कि कोई मुंह नहीं लगाता इनको गांव में, और ये यहाँ पे बोल रही है कि सारे गांव वाले बिल्कुल आंखें बिछाए वेट कर रहे हैं कि जल्दी से बग्गा आए और हम लोग उसकी शादी में खूब काम कराएं। हाँ, तो इस तरह से बाकी भैया एक इनकी कोई सब्सक्राइबर है, उन्होंने ये बोल दिया कि कितनी बार मेडिटेशन का पूछा है, तुम इतनी बदतमीज़ हो, क्या करूं। मतलब जिज्जी तुम्हारे टरू वाले तुमसे कुछ पूछ रहे हैं। हाँ, वैसे तुम्हें जब कुछ काम होता है मुझे बताओ कि मुझको ये क्या पहनना चाहिए, आप लोग मेरी बहुत हेल्प करते हैं, दोनों भाई बहन, तीनों भाई बहन जब इनको कुछ काम होता है तो अपने टरू वालों से पूछते हैं, लेकिन जब टरू वाले कुछ तुमसे पूछ रहे हैं, अरे भैया मेडिटेशन का बता दो। बाकी तुम लोग की मेडिटेशन हम लोगों को भी पता है कि कितनी मेडिटेशन तुम लोग करते हो। सिर्फ मेडिटेशन, स्पिरिचुअलिटी, ये सिर्फ और सिर्फ कुछ टर्म्स हैं जो जिज्जी ने, इल्यूज़न, इल्यूज़न कैसे भूल सकते हैं। हाँ, जो इनकी स्क्रिप्ट रहती है इसके उसमें कुछ ये वर्ड्स हैं जो हमेशा से ये यूज़ करती है। अभी बीमारियां चल रही हैं भैया, बग्गा इसकी बग्गा वहाँ पे बीमार है, उधर छुटकन्नी भी बीमार है, इधर बीमारियों का सीज़न ही ख़त्म नहीं हो रहा, इधर बड़कन्ने जिज्जा जी की बीमारियां चल रही थी, triglycerides, H D L, L D L, हाँ कोलेस्ट्रॉल, शुगर, पहले प्री डायबिटिक थे लेकिन अब नॉर्मल रेंज पे आ गए, नॉर्मल में भी हायर रेंज में। और all credit goes to me, भाई मैंने जो इतने अच्छे डाइट फूड खिलाया है, डाइट डाइट करके हैं। बाकी कुछ लोग कह रहे हैं कैस्टेट नहीं होता, कैस्टर होता है। बाकी एक कमेंट आया है कि प्रीतो को मेडिटेशन करने को बोलो, विद जाहिल वाला चैनल पे वीडियोस जो <laughs> डाल रही है उससे साफ दिख रहा है कि वो बीमार है, प्रीति को साइकेट्रिस्ट के पास लेके जाओ जल्दी ही। तो 125 लोगों ने लाइक भी किया है। लोगों को यही लग रहा है कि वो प्रीतो ही बोलती है वॉइस ओवर करके, हाँ तो उसको तो भाई इलाज की ज़रूरत है। तो कुछ कुल मिला के <clears throat> बाकी यस, जिज्जी ने इनविटेशन बोला है सबको कि आ जाइएगा, और सब्सक्राइबर्स को बोल रही हैं ट्रू वाले कि आप लोग तो मेरे साथ 2017 से जुड़े हुए हो, लेकिन इतनी अमाउंट में हो कि हम अब आपको कैसे इनवाइट करें, आप लोग हमें वीडियो के थ्रू देखना शादी में। हाँ, और जिज्जी ने आज के वीडियो में भाई साहब जो जिज्जी ने चीज़ें बोली है ना वेट लॉस को लेके कि मेरे को तीन साल से एक्सपीरियंस है वेट लॉस का, अब तो मैं बिल्कुल डॉक्टर, कल किसी ने इनको कमेंट किया था कि <laughs> जिज्जी डॉक्टर की तरह आज एडवाइस दे रही हैं, तो जिज्जी के दिमाग में लग रहा है वही आ गया है, डॉक्टर चाय की दीवानी, डॉक्टर बड़कन्नी जिज्जी। तो जिज्जी बार बार यही बोल रही थी कि जो एक्सपीरियंस आता है ना वो धीरे धीरे टाइम के साथ आता है। तो सब लोगों को वेट लॉस करना चाहिए, तीन से चार किलोमीटर वॉक तो ज़रूर ज़रूर करनी चाहिए। और हमेशा जब आपको कुछ करना है नहीं करना है, मैं मेरे को अगर कुछ करना हो और नहीं करना हो तो मैं एक डॉक्टर नहीं बहुत सारे लोगों से पूछती हूँ क्या खाना है क्या नहीं खाना है, है ना। और ऐसे ही अगर आप लोगों को एडवाइस लेनी है तो एक नहीं तीन चार लोगों से लो, फिर अपने मन के हिसाब से करो। तो कल कुल मिला के जिज्जी ने ये सब चीज़ें बोली है। वेट लॉस की बात करते हुए दिख रही थी कि वेट लॉस करना ही चाहिए और मैं जो सोच लेती हूँ वो तो मैं करके ही रहती हूँ, मैं बहुत ज़िद्दी हूँ। जिज्जी, ये तो हमें पता है कि आप कितनी बड़ी ज़िद्दी हैं, आपने कंटेंट के लिए अपनी खुद की सगी बहन हम्म, छुटकन्नी का घर तक ख़राब कर दिया। आज हम लोग देख पा रहे हैं उसका रिज़ल्ट, है ना। बाकी और तो इनकी वीडियो में बहुत लोग कैस्टर ऑयल की बात कर रहे हैं, जिज्जी कैस्टर आप गलत बोल रहे हो तो थोड़ा सा सही करो। और आने वाले टाइम पे रिश्तेदारों से अपील की जा रही है, मतलब अब बारात में इतने कम लोग होंगे कि हाथ जोड़ जोड़ के बुलाया जा रहा है कि आप लोग आ जाइए। अरे आप लोगों ने वेडिंग कार्ड छपवाए होंगे तो वो भेजिए सब लोग, और आप लोगों को तो पर्सनली भी मिल के आना चाहिए, सबको इनविटेट इनविटेशन दे के आना चाहिए, क्योंकि आप लोगों ने इतनी विद जाहिल चैनल से ना इतना गंद गंद जो बुलवा दिया ना, तो लोग भी कह रहे हैं वही लेडी है जो इतना, मतलब प्रीतो ही है वो लेडी। खैर मुझको पता है कि वो लेडी कोई और है, हाँ सोर्स ज़रूर छुटकन्नी जिज्जी है, तो गंद से गंद वही बुलवाती है। अब सोचो रिश्तेदारों को बुलवाना भी है और रिश्तेदारों की तुमने इतनी जो बेइज्जती करी है, हाँ ये सही है चैनल। और मेडिटेशन क्या मतलब तुम्हारे सब्सक्राइबर्स मेडिटेशन का पूछ रहे हैं, तुम्हारे लिए तो मेडिटेशन सुकून शांति तभी होती है जब तुम लोगों को अपनी कुछ अंदर से भड़ास निकालनी होती है। अपने चैनल पे तो निकाल नहीं सकते, अपने चैनल पे तो हम लोग को दिखाना है हम कितने अच्छे, कितने मन के सच्ची, कितने गरीब और कितने अच्छी लड़कियां हैं। हाँ लड़कियां बोलूँ, आंटी बोलूँ, क्या बोलूँ, हाँ तो अपने चैनल पे तो भाई एक इमेज मेकओवर करके चलते हैं, लेकिन दूसरे चैनल से ऐसी की तैसी हर चीज़, मतलब हर एक को कैरेक्टर असैसिनेशन करना, किसी को भी गंद से गंद बोल देना, हाँ भाई बहन के रिलेशन को ख़राब करना, अरे भाई जो अंकुश के सपोर्ट में आएगा उसके लिए गंद गंद बोल बुलवाना, ये इनका चल रहा है। इन लोगों के लेवल लेवल की बात करती हैं। बाकी <laughs> छुटकन्नी जीजी लेवल आपका जो नया चैनल है उस पर मेरे को लग रहा था कि आपके पचास हज़ार हो गए होंगे, भाई बड़ी यूट्यूबर हो, तो कल पता चला जीजी के नौ हज़ार कुछ सब्सक्राइबर ही हुए हैं। हाँ जीजी, बाकी अभी देखिए कंपटीशन और अब फैमिली में अभी यहाँ पे गौतम, सौरभ, उधर कंचन आ गई है, अंकुश, हो सकता है बग्गा की ससुराल फैमिली से भी दो तीन ब्लॉगर्स आ जाएं। सुनने में तो आ रहा है कि आंचल का भी यूट्यूब चैनल खुलने वाला है। आंचल की अगर आप इंस्टाग्राम रील्स देखें तो बहुत ज़्यादा उसको व्यूज़ भी मिल रहे हैं, बहुत ज़्यादा लाइक्स भी आ रहे हैं और लोग पसंद भी कर रहे हैं। तो फुल ऑन कंपटीशन है, बड़कन्नी छुटकन्नी। अब सोचो कितने सारे लोग हैं और तुम लोग के चेहरे हो गए हैं पुराने, अब लोग तुम लोग को इतना देखना पसंद नहीं करते। आप लोग खुद अपने सब्सक्राइबर्स के हिसाब से अपने व्यूज़ देख लो। छुटकन्नी जब तक सास ससुराल पति का टॉपिक नहीं लगाती तब तक कोई देखने भी नहीं आता, उनके व्यूज़ बहुत कम हो जाते हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जो ऊपर का फर्स्ट फ्लोर जो जिज्जी ने बनवाया है उसमें सबसे ज़्यादा क्रेडिट इनके सास और इनके पति, इनके ससुराल का ही है। तो जिज्जी thank you बोलना चाहिए तुम्हें उन लोगों को। हाँ वैसे अगर हम लोग बात करें, अंकुश ने अपनी चैनल लिस्ट में अब गौतम का और सौरभ के नाम, चैनल के नाम लगाए हैं और कहीं ना कहीं गौतम की वीडियो में हमें वो दिखते भी हैं और कहीं ना कहीं वो ये भी बोलते हुए दिखे थे कि यस ये प्रमोशन क्या होता है, प्रमोशन कुछ नहीं होता है, मेहनत आपको खुद ही करनी। ठीक है मैंने थोड़ा बोल दिया, लेकिन यस आपको खुद ही थंबनेल भी बनाना होगा, एडिट भी करना होगा वीडियो, और सब कुछ मेहनत तुमको खुद ही करनी है। हाँ तो ये होता है, ऐसा थोड़ी कि हम हैं, हमारी वजह से हमें प्लेटफॉर्म मिला तुम्हें, हमारे प्लेटफॉर्म पे तुम ये कर रहे हो, हमारा ही यूट्यूब है, हमारे बिना तो कोई तुम कुछ कर ही नहीं सकते हो, सामने वाले को मतलब किसी तरह से यूट्यूब से हटाना, ये इनका मकसद था। अगर आपको स्ट्राइक स्ट्राइक भी याद होगी, छुटकन्नी ने जो स्ट्राइक दी थी, अरे अंकुश को जो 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 अब जा चुकी है, तो स्ट्राइक देने का मकसद यही था अभी भाई चल तूने मेरी वीडियो डाली, जबकि वो जिज्जी को बाद में पता चला कि भाई वो तो मैं ही थी उस वीडियो में, हम्म, मैं इस तरह से स्ट्राइक दे ही नहीं सकती और हम तो हस्बैंड वाइफ थे, तो कहीं ना कहीं जिज्जी पे भारी पड़ती हुई दिख गई। फिर बाद में आ, वो स्ट्राइक अब तो खैर चली गई है। तो इनका मोटिव तो यही था, स्ट्राइक स्ट्राइक खेल रही थी भैया, रिएक्शन चैनल वालों को तो स्ट्राइक दी, लेकिन खुद के अपने पेपर वाले पति को भी स्ट्राइक दे दी है। हाँ जिज्जी, तो ये है इनका असली रूप। बाकी देखिए समय समय अब, अब आने वाले टाइम पे क्या हुआ है, क्योंकि इनकी चैनल पे तो कोई वीडियो आया नहीं है, दोनों पति पत्नी वहाँ पे, सिद्धार्थ की तबीयत खराब, पूरी फैमिली बीमार है। इधर अंकुश का शायद दिवाली वीडियो के बाद जो उन्होंने इको फ्रेंडली दिवाली, उसके बाद कोई वीडियो आया नहीं है। कंचन का ज़रूर आया है जिसमें उन्होंने दिवाली सेलिब्रेशन विद इन लॉस दिखाया है। तो कब होगा विजिटेशन, क्या बच्चे की तबीयत ख़राब है इसलिए इस महीने का जो एक विजिटेशन वाला था वो चला जाएगा, या हो सकता है नेक्स्ट मंथ दो दो बार वो शायद मिल ले बच्चे से, तो देखते हैं, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। बाकी यस, हम लोग विश करते हैं कि जल्दी से जल्दी प्रेयर करते हैं कि बच्चा ठीक हो जाए। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाकी बड़कन्नी जिज्जी, तुम कितना भी बोलो कि गांव वाले वेट कर रहे हैं, गांव वाले में से किसी ने लिख दिया है, कमेंट कर दिया, इनके टरू वाले आके लिख भी रहे हैं, हाँ, क्योंकि तुम इतना झूठ बोलती हो ना, गांव वालों में कोई तुम्हें मुंह भी नहीं लगाता, मतलब कोई बात ही नहीं करना चाहता, तुम लोगों को सबने boycott किया हुआ है। सोशल मीडिया पे आके कुछ भी बोल लो, जो तुम्हारे नए सब्सक्राइबर्स, वैसे नए सब्सक्राइबर्स आ तो रहे नहीं है जिज्जी, हाँ, तो कब से वही पुराने सब्सक्राइबर्स ना बढ़ रहे हैं ना कुछ हो रहा है, हाँ घट ज़रूर रहे हैं। तो सोचो सोचो, ठीक है, कितनी गंदगी, कितना तुम्हारी कंटेंट में कमी है, आने वाले टाइम पे थोड़ा ध्यान दो। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर कर दीजिएगा। बाकी यस, दोनों बहनें जो विद जाहिल वाली आंटी हैं, उनके जो कमेंट्स हैं अपने चैनल से हटा नहीं रही हैं, हाँ, तो ये भी प्रमोशन करने का एक तरह एक तरह ही होती है, एक तरीका होता है प्रमोशन करने का। छुटकन्नी ने तो हार्ट भी दिया जिस पे लोगों ने बोला है क्या बात है, उधर वो फ्रांस वाली आंटी को भी जुकाम तुम तुमने पहुंचा दिया, इधर तुम्हें भी जुकाम, क्या बात है। हाँ, तो हार्ट भी दिया गया, लेकिन वीडियो वो जो कमेंट है उसको डिलीट नहीं किया, तो एक तरह से फुल प्रमोशन चल रहा है उस चैनल का। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching. और जाने से पहले लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर करके जाइएगा। और यस, ये ज़रूर बताइएगा कि कहाँ से हैं और कैसा मौसम चल रहा है, ज़रूर ज़रूर बताइएगा। चलिए bye bye and take care.